दो लड़कियों ने मचाया एटा में कोहराम। एटा के दर्जन भर लड़कों का किया जीना हराम। जैसे कि उत्तर प्रदेश में नारी बचाओ अभियान, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान, नारी शक्ति का प्रयास चल रहा है। ऐसे में एटा में एक ऐसी घटना सामने आई है जहां दो लड़कियों ने एटा के दर्जन भर लड़कों का जीना दुश्वार कर दिया है।
जी हाँ, आपको बता दें, जरा उर्फ खुशबू और उसकी बहन शाइन यह एटा के पोता नगला मोहल्ले में रहती है। इन लड़कियों के आए दिन किसी न किसी लड़के से कोई ना कोई मामला निकलता है। लड़कों को ब्लैकमेल करके उनसे मोटी रकम मांगती है। जो लड़का पैसा नहीं दे पाता उसको मुकदमा करवा कर जेल करवा देती है। ऐसा ही एक लड़का होली मोहल्ला का रहने वाला दनिश नामक को इन्होंने फंसाया और उसको पैसे की मांग की। पैसे ना देने पर दनिश को जेल करवा दी वह मुकदमा भी उस पर लगवा दिया। इससे पहले कई केस कई लड़कों के साथ हो चुके हैं। आज एक और केस सामने आया है। लड़के का नाम धीरेन्द्र सिंह, जो कि समसिंहपुर पीपल अड्डा का निवासी है। यह लड़का पहले पचास हजार रुपए इस लड़की को दे चुका है और पैसों की मांग कर रही यह लड़की लड़के के ऑफिस में जा पहुंची। यह लड़का महिंद्रा एजेंसी में काम करता है। पैसे ना देने पर इस लड़की ने समसिंहपुर के प्रधान अशोक कुमार के लड़के से इसको पिटवाया। लड़के का नाम सिद्धार्थ कुमार है। धीरेन्द्र के घर के पास आकर प्रधान का लड़का वह उसके साथियों ने धीरेन्द्र के ऊपर प्रहार कर दिया और फायरिंग भी की, जिससे धीरेन्द्र व शैलेंद्र दोनों भाई गंभीर रूप से घायल हो गए। स्थानीय लोगों की मदद से उनको जिला अस्पताल लाया गया, जहां उपचार चल रहा है।